किसी नगर में एक साहूकार रहता था। नगर में उसका व्यापार फैला हुआ था। लोगों में भी मान सम्मान था। धन्य धान की कोई भी कमी नहीं थी, परंतु उसकी कोई संतान नहीं थी, जिससे वह बड़ा दुखी रहता था और वह भगवान शिव की पूजा आराधना किया करता था। उसकी भक्ति देख पार्वती माता को बड़ी प्रसन्नता हुई। सावन माह में जब शिव और पार्वती माता धरती पर विचरण करने आए हुए थे, पार्वती माता ने देखा कि वह भक्त बहुत ही दुखी है और कितने दिनों से सोमवार के व्रत और पूजा कर रहा है। पार्वती जी ने भगवान से कहा, स्वामी, आप इसकी मनोकामना पूरी करें। भगवान ने मुस्कुराते हुए कहा, पार्वती, इस संसार में सबको उसके कर्म के अनुसार फल की प्राप्ति होती है। प्राणी जैसा कर्म करता है उन्हें वैसा ही फल प्राप्त होता है। इसके बावजूद भी पार्वती माता नहीं माने। उन्होंने आग्रह करते हुए कहा, नहीं प्राणनाथ, आपको इस साहूकार की इच्छा पूरी करनी ही पड़ेगी। वह आपका परम भक्त है। प्रभु, इसकी आस्था को ठेस पहुंचेगी, उसे पुत्र का वरदान दे। माता पार्वती के आग्रह करने पर शिवजी ने कहा, ठीक है, मैं साहूकार को वरदान देता हूँ, लेकिन इसकी संतान की आयु केवल सोलह वर्ष तक ही रहेगी। साहूकार को उसी रात स्वप्न में आकर भगवान ने संतान प्राप्ति का वरदान दिया। उसके पुत्र के सोलह वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बताई। भगवान के वरदान से साहूकार को खुशी तो हुई, लेकिन संतान की अल्पायु की चिंता ने उसकी खुशी को खत्म कर दिया। साहूकार पहले की तरह सोमवार का विधिवत व्रत करता रहा। कुछ समय पश्चात उसके घर अति सुंदर बालक का जन्म हुआ। साहूकार के घर में खुशियां भर गई। बहुत धूमधाम से पुत्र जन्म का समारोह मनाया गया, परंतु साहूकार को अधिक खुशी नहीं थी। उसे पुत्र की अल्पायु के बारे में पता था। यह रहस्य घर में किसी को मालूम नहीं था। विद्वान और ब्राह्मणों ने उस पुत्र का नाम अमर रखा। जब पुत्र ग्यारह वर्ष का हुआ तो शिक्षा के लिए उसे काशी भेजने का निर्णय किया। साहूकार ने अमर के मामा दीपचंद को बुलाया और अमर को शिक्षा प्राप्त कराने के लिए काशी छोड़ने को कहा। रास्ते में जहाँ भी ठहरना वहीं यज्ञ करते और ब्राह्मणों को भोजन कराते हुए जाना। अमर अपने मामा के साथ शिक्षा प्राप्त करने के लिए चल दिया। रास्ते में जहाँ भी अमर और दीपचंद रात्रि विश्राम के लिए रुकते, वहीं यज्ञ करते और ब्राह्मणों को भोजन कराते थे। लंबी यात्रा के बाद दीपचंद और अमर एक नगर पहुंचे। उस नगर के राजा की पुत्री का विवाह की खुशी में नगर को सजाया गया था। निश्चित समय पर बारात आ गई, लेकिन वर का पिता अपने बेटे की आंख से काना होने के कारण बहुत चिंतित था। उसे इस बात का भय सता रहा था कि राजा को इस बात का पता चलने पर वह विवाह से इनकार कर देगा, उसकी बदनामी होगी। वर के पिता ने अमर को देखा तो उसको एक विचार आया। उसने सोचा, क्यों ना इस लड़के को दूल्हा बनाकर राजकुमारी से विवाह करा दूं। विवाह के बाद इसको बहुत सारा धन देकर विदा कर दूंगा। वर के पिता ने इसी संबंध में दीपचंद से बात की। धन मिलने के लालच में दीपचंद ने वर के पिता की बात स्वीकार कर ली। अमर को दूल्हा के वस्त्र पहनाकर राजकुमारी चंद्रिका से विवाह करा दिया गया। राजा ने बहुत साधन देकर राजकुमारी को विदा किया। अमर जब लौट रहा था तो सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी की चुनरी पर लिख दिया, राजकुमारी चंद्रिका, तुम्हारा विवाह तो मेरे साथ हुआ है। मैं वाराणसी में शिक्षा प्राप्त करने जा रहा हूँ। अब तुम्हें जिस दूल्हे की पत्नी बनना पड़ेगा वह काना है। जब राजकुमारी ने अपनी चुनरी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से मना कर दिया। राजा ने सब बातें जानकर राजकुमारी को महल में रख लिया। उधर अमर अपने मामा दीपचंद के साथ काशी पहुंच गया। अमर ने गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया। जब अमर की आयु सोलह वर्ष पूरी हुई तो उसने एक यज्ञ किया। यज्ञ की समाप्ति पर ब्राह्मणों को खूब भोजन कराया और खूब अन्न वस्त्र दान किए। रात को अमर अपने शयन कक्ष में सो गया। शिव के वरदान के अनुसार शयन अवस्था में ही अमर के प्राण उड़ गए। सूर्योदय पर मामा अमर को मृत देखकर रोने पीटने लगा। तभी आसपास के लोग भी एकत्रित होकर दुख प्रकट करने लगे। मामा के रोने विलाप करने के स्वर से माता पार्वती विचलित हो गई और उन्होंने भगवान से कहा, हे प्राणनाथ, मुझसे इसके रोने की आवाज़ सहन नहीं हो रही है। आप इस व्यक्ति के कष्ट अवश्य दूर करें। भगवान शिव ने पार्वती के साथ अदृश्य रूप में समीप जाकर अमर को देखा तो शिव बोले, पार्वती, यह तो उसी साहूकार का पुत्र है। मैंने इसे ही सोलह वर्ष की आयु का वरदान दिया था। इसकी आयु तो अब पूरी हो गई है। पार्वती जी ने फिर भगवान शिव से निवेदन किया, हे प्राणनाथ, आप इस लड़के को जीवित करें, नहीं तो इसके माता पिता पुत्र की मृत्यु के कारण रो रो कर अपने प्राण त्याग देंगे। इस लड़के का पिता तो आपका परम भक्त है। वर्षों से सोमवार का व्रत करते हुए आपको भोग लगा रहा है। पार्वती के आग्रह करने पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वरदान दिया और कुछ ही पलों में वह जीवित होकर उठ बैठा। शिक्षा समाप्त करके अमर अपने मामा के साथ नगर की ओर चल दिया। दोनों चलते चलते उसी नगर में पहुंचे जहां अमर का विवाह हुआ था।
उस नगर के राजा ने अमर को तुरंत पहचान लिया। यज्ञ समाप्त होने पर राजा अमर और उसके मामा को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत सा धन वस्त्र देकर राजकुमारी के साथ विदा किया और वह दोनों अपने नगर के लिए चल दिए। साहूकार ने अपनी पत्नी के साथ स्वयं को एक कमरे में बंद कर रखा था। भूखे प्यासे रहकर वह अपने पुत्र की प्रतीक्षा कर रहे थे। उन्होंने प्रतिज्ञा कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने पुत्र की मृत्यु का समाचार मिला तो वह दोनों अपने प्राण त्याग देंगे। जब मामा और अमर नगर के पास पहुंचे और मामा ने समाचार साहूकार तक पहुंचाया। साहूकार को यकीन नहीं हुआ, परंतु जब अमर और उसकी पत्नी राजकुमारी को देखा तो उसकी खुशी का ठिकाना ना रहा। उसने तुरंत भोलेनाथ को प्रणाम कर धन्यवाद किया। उसी रात भगवान शिव ने साहूकार के सपने में आकर कहा कि भक्त, मैंने तेरे सोमवार के व्रत करने और व्रत कथा सुनने से प्रसन्न होकर तेरे पुत्र को लंबी आयु प्रदान की है। यह सुनकर साहूकार अति प्रसन्न हुआ और जैसे सोमवार के व्रत करने से साहूकार के घर में खुशियां लौट आई, उसी प्रकार शास्त्रों में लिखा है कि जो स्त्री पुरुष सावन के सोमवार का विधिवत व्रत करते हैं और इस व्रत कथा को कहते और सुनते हैं, उनकी सभी इच्छाएं पूरी होती हैं। हर हर महादेव।